करनाटक में येदरप्पा मंत्री मंदल के विस्तार से पहले बवाज शुरू हो गया है मुखे मंत्री बियास येदरप्पा ने पार्टी हाई कमान को जो लिस्ट भेजी है उसमें सीपी योगेश्वर का भी नाम शामिल है सीपी योगेश्वर ना तो विधायक हैं और ना ही विधान परिशल सदस्या सीपी योगेश्वर को मंत्री बनाय जाने के अटकलों से बीजेपी के कई विधायक नाराज हैं और इस्तिफा देने की धमकी दे रहे हैं हलंकि नेता अभी पार्टी हाई कमान के फैसले का इंतिजार कर रहे हैं मंत्री मंदल विस्तार पर राज्जे में चल रही रार पर बीजेपी विधायक राजु गर्ड़ा ने फोन पर बताये कि सीपी योगेश्वर को काविनेट मंदल में शामिल करने का फैसला निराशा कर निर्जनक है हम हैदरवाद करनाटक के सभी अन्य विधायकों से मिलेंगे और भविश्य के बारें में विचार करेंगे इसलिए मंत्री नहीं बन सकते